छह सैनिक छावनियाँ थी, तो छह सैनिक छावनियाँ हुआ करती थी। ये हमने बोल देंगे भाई अठारह सत्तावन की क्रांति के समय छह सैनिक छावनियाँ होती थी। अब उनको याद करने की ट्रिक भी देख लेते हैं, क्योंकि यहाँ पे क्वेश्चन पूछ लेगा कि इनमें से कौन सी छावनी अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय नहीं थी या थी, ऐसा करके पूछ लेगा, चार ऑप्शन दे देगा, एक कटवा लेगा, ऐसा कुछ करेगा। तो हम उस टाइम पे उसके लिए हमें एक ट्रिक याद होनी चाहिए, इन्हीं ने मेरा ब्याह नहीं देखा। यहाँ पे इन्हीं ने मेरा ब्याह नहीं देखा, ए से है एरिनपुरा पाली, नी से है नीमच उत्तर प्रदेश, ब्याह से है ब्यावर अजमेर, न से है नसीराबाद अजमेर, दे से है देवली टोंक, खा से है खेरवाड़ा उदयपुर। देखो हमने ये ट्रिक से याद कर लिया, इन्हीं ने मेरा ब्याह नहीं देखा। अब आगे हम चल लेते हैं कि अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय क्या-क्या चीज़ें हुई और क्या-क्या नहीं हुई, ये सब भी देख लेते हैं, ठीक है। तो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय क्या-क्या हुआ डिस्कस करते हैं कि भैया उस टाइम पे गवर्नर जनरल कौन था ये बता दो। चलो बता देंगे भाई, हमारा लॉर्ड कैनिंग था। फिर ये पूछ लेगा कि एजेंट टू गवर्नर जनरल कौन था अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय, बता देंगे जॉर्ज पैट्रिक लॉरेंस था भैया। अच्छा ये बता दो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का प्रतीक चिन्ह कौन सा है? अरे क्या था, कमल की, कमल का फूल और रोटी तो लेके जाते थे वो आगे उनको करने के लिए। भाई हमें तो सब कुछ आता है इसमें अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में। वापस डिस्कस कर लेते हैं, हमारा एजेंट टू गवर्नर जनरल कौन था, George Pethick Lawrence. Governor general कौन था, लॉर्ड कैनिंग। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का प्रतीक चिन्ह क्या था, कमल का फूल एवं रोटी। अब ये भी देख लेते हैं कि भैया संधियां भी हुई थी, कुछ संधियां भी अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के आसपास कुछ हुआ था, पूछ लेते हैं कौन कौन सी संधियां हुई थी। कि आक्षित पार्थक्य की संधियां कब हुई, चलो आंसर दे देते हैं। आक्षित पार्थक्य की संज्ञा 1817-18 में हुई। अच्छा किन किन के मध्य हो गई भैया, अंग्रेजों और राजपूतों के राजाओं के मध्य हुई थी। तो हमने क्या जाना, तीन क्वेश्चन जान लिए यहाँ से। अठारह सौ सत्तावन सॉरी अठारह सौ सत्रह अठारह में आक्षित पार्थक्य की संधियाँ हुई। यह संधियाँ किन किन के मध्य हुई, अंग्रेजों व राजपूत राजाओं के मध्य हुई, ठीक है। अब सहायक संधियाँ हुई हैं तो सबसे पहले भी किया होगा किसी ने, किसी ने बोला होगा कि भाई मेरे रूल्स और रेगुलेशन बड़े चौड़े लंबे होंगे, ठीक है, और कि सबसे एंड में भी करेगा कोई। तो हम तीनों को जान लेते हैं। पहली जिनकी जो सबसे पहले सहायक संधि करी थी वो कौन सी रियासत थी, क्वेश्चन पूछ लेते हैं, करौली रियासत थी भाई। अच्छा तो कब करी उन्होंने, कि नौ नवंबर अठारह सौ सत्रह में करी। सबसे पहले जो सहायक संधि हुई थी वो नौ नवंबर अठारह सौ सत्रह को करौली रियासत में हुई। अच्छा तो वहाँ का कौन सा शासक था, ठीक है बता देंगे हम, हरबख्श पाल सिंह हमारे वहाँ के शासक थे। कौन थे, हरबख्श पाल सिंह हमारे वहाँ के शासक थे। अभी देख लेते हैं, अब हमारी संधि तो हो गई, चलो है ना, हमने देख लिया भाई आक्षित पार्थक्य की संधियाँ सत्रह अठारह में हो गई, अठारह सौ सत्रह और अठारह में। किसने करी, अंग्रेजों और राजपूत राजाओं ने कर ली। सहायक संधि सबसे पहले किसने करी, करौली रियासत ने कर ली। कब करी, अठारह सौ सत्रह में, नौ नवंबर अठारह सौ सत्रह में। वहाँ का शासक कौन था, हरबख्श पाल सिंह, ठीक है चलो ये हो गया।
अब भाई जो कौन सा बंदा है जिसने बोला कि विस्तृत व्यापक विस्तृत संधि, भाई सबसे बड़ी व्यापक विस्तृत संधि करी कोटा ने। भाई कोटा के लोग पढ़े लिखे ज़्यादा है ना, अभी अपन को पता है अपनी क्या नाम से साक्षरता दर सबसे ज़्यादा कोटा में ही, कोटा के लोग पढ़े लिखे ज़्यादा हैं, तो विस्तृत संधि करेंगे कि नहीं, सारे रूल्स और रेगुलेशन अपने लगाएंगे कि नहीं, लगा लिए भैया। सबसे ज़्यादा इन्होंने ही अपने रूल्स और रेगुलेशन यानी बड़ी चौड़ी संधि इन्होंने करी। फिर अंतिम संधि अब सबसे बाद में कौन करेगा, सिरोही वाले। इन्होंने सबसे एंड में 11 सितंबर 1823 को सहायक संधि करी। अब यहाँ का जो क्या नाम से शासक था वो शिव सिंह थे, ठीक है। अब हमारा ये क्वेश्चन भी आता है कि भैया अठारह सौ सत्तावन की जो क्रांति हुई थी उसमें छः छावनियाँ थी, ठीक है, पर ऐसी कौन सी छावनियाँ थी जिन्होंने भाग नहीं लिया? तो ऐसी दो छावनियाँ थी, ऐसी दो छावनियाँ थी। एक तो थी हमारी ब्यावर सैनिक छावनी अजमेर वाली और खेरवाड़ा सैनिक छावनी उदयपुर वाली। तो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में भाग नहीं लिया दो सैनिक छावनियों ने, उनका नाम है ब्यावर सैनिक वाली और खेरवाड़ा उदयपुर वाली, ठीक है। अब ये क्वेश्चन भी पूछा जाता है कि भाई छावनियाँ तो थी, ठीक है, बट उस टाइम पे ना कुछ शासकों ने ना मदद की थी अंग्रेज़ों की अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह दबाने के लिए, तो वो शासक कौन थे और उनके वहाँ पे पॉलिटिकल एजेंट कौन थे जिन्होंने, है ना। तो अब देख लेते हैं हमारे शासक और पॉलिटिकल एजेंट, ठीक है। अब यहाँ पे हम कलर बदल लेते हैं ताकि हमें अच्छे से दिख जाए, ठीक है। अब हमारा मारवाड़ जो है यहाँ पे कौन शासक था, तख्त सिंह थे भैया। और यहाँ पे पॉलिटिकल एजेंट कौन था, मेक मोशन, ये इंपॉर्टेंट है भैया, ये पूछते हैं, है ना। फिर जयपुर हो गया हमारा, जयपुर में कौन था, राम सिंह सेकंड हो गए, और ईडन यहाँ के वो थे पॉलिटिकल एजेंट। कोटा में कौन थे, बर्टन, मेजर बर्टन थे, और राम सिंह सेकंड यहाँ के शासक थे। फिर मेवाड़ में भी देख लेते हैं, सावर्स और स्वरूप सिंह, ठीक है। तो अब आगे हम बढ़ते हैं, हमने पॉलिटिकल एजेंट और शासकों को भी देख लिया है, नेक्स्ट बढ़ते हैं। दोस्तों ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि राजस्थान में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति की शुरुआत कब हुई, मतलब डेट पूछी जाती है। शुरुआत 18 मई अठारह सौ सत्तावन को। एक क्वेश्चन हो गया कि भैया शुरुआत कब हुई अठारह सौ सत्तावन की क्रांति राजस्थान में, 18 मई अठारह सौ सत्तावन को, ठीक है। और उस टाइम पे कौन सी छावनी ने सबसे पहले विद्रोह किया, नसीराबाद छावनी, जो कि कहाँ की थी, अपनी अजमेर वाली। और वहाँ पे कौन सी बटालियन थी, पंद्रहवीं infantry net sorry native infantry. देखो पंद्रहवीं नेटिव इन्फेंट्री बटालियन, तो ये पंद्रहवीं, ये क्वेश्चन पूछा जाता है। अब आगे बढ़ जाते हैं अपन कि एरिनपुरा में कौन सी सैनिक बटालियन थी, एरिनपुरा छावनी हुई, कहाँ पे हुई, पाली में, ठीक है। अब पाली में ये कब हुई, इसकी शुरुआत कब हुई, विद्रोह की शुरुआत, यहाँ पे विद्रोह होगा, विद्रोह है, विद्रोह की शुरुआत कब हुई? इक्कीस अगस्त अट्ठारह सौ सत्तावन को। यानी कि देखो पहली बार शुरुआत कर दी हमने मई में, कहाँ पे अठारह सत्तावन की क्रांति की शुरुआत हमने मई में कर दी, नसीराबाद से। अब ठीक है, मई, मई के बाद हमने डायरेक्ट अगस्त में करी, दो तीन महीने लग जाते हैं ना एक छावनी का विद्रोह में, ऐसे ऐसे थोड़ा टाइम स्लो था, कोई बात नहीं, है ना। तो ये जोधपुर लीजन सैनिक बटालियन थी, है ना, यहाँ की जो छावनी थी उसका नाम था जोधपुर लीजन सैनिक बटालियन। अब विद्रोह की शुरुआत कब हुई? 21 अगस्त अट्ठारह सौ सत्तावन को, ठीक है। यानी कि दो छावनियाँ हमने पढ़ ली, पहली पढ़ी हमने नसीराबाद की, शुरुआत कब हुई? अट्ठारह मई अठारह सौ सत्तावन को। पहली थी जहाँ विद्रोह हुआ नसीराबाद छावनी, कौन सी वहाँ पे बटालियन थी? पंद्रहवीं एन आई, ठीक है। अब दूसरी है एरिनपुरा छावनी वाली कि जोधपुर लीजन सैनिक बटालियन था, विद्रोह की शुरुआत कब हुई? 21 अगस्त अट्ठारह सौ सत्तावन को। अब कुछ नारे वारे भी लगे थे उस टाइम पे, तो उन नारों को भी जान लेते हैं कि चलो दिल्ली मारो फिरंगी, ये नारा किसने दिया? भैया चलो दिल्ली मारो फिरंगी नारा किसने दिया राजस्थान में? ये दिया था शिवनाथ सिंह ने। तो ये याद करो, क्योंकि ऐसा बोलते हैं कि भाई अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय चलो दिल्ली मारो फिरंगी नारा किसने दिया था? शिवनाथ सिंह ने, ठीक है। अब क्वेश्चन है कि ऐसा कौन सा है जिसमें किसी ठाकुर ने, जो ऐसी कौन सी विद्रोह था जिसमें किसी ठाकुर ने अपना नेतृत्व किया था? देखो हमारे वो आवा के खुशहाल सिंह ठाकुर है ना, बहुत बहुत फेमस है ये, ये ठाकुर खुशहाल सिंह। इन्होंने जो एरिनपुरा सैनिकों को अपना नेतृत्व दिया था, यानी कि एरिनपुरा में इन्होंने अपना हेल्प करी थी एज ए नेतृत्व दे के, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं। अब इनके एरिनपुरा में बहुत से लोगों को, एरिनपुरा में बहुत से लोगों का ऐसा हुआ था कि आ, बहुत से युद्ध हुए थे अंग्रेज़ों के बीच में, और ठाकुर तो ठाकुर हेल्प करेगा तो यार अब उनके पास सैनिक वैनिक भी होंगे तो बिल्कुल अच्छा वाली हेल्प मिलेगी, तो इन्होंने युद्ध कर लिया था। तो एक हुआ था बिथोड़ा का युद्ध, ये कब हुआ था? 8 सितंबर अट्ठारह सौ सत्तावन को, यानी कि 8 सितंबर अट्ठारह सौ सत्तावन को बिथोड़ा का युद्ध हुआ था पाली में, एरिनपुरा में। तो इसके किस किस के मध्य होगा? तख्त सिंह यहाँ का कौन है, शासक है, और कुशाल सिंह चंपावत, ये हमारे यहाँ के ठाकुर थे ना, ठीक है। अब इनके मध्य हुआ तो विजेता कौन बनेंगे? हमारे ठाकुर, मतलब यहाँ पे विद्रोह हुआ, विद्रोह वाली जीत गई, चलो बढ़िया हुआ, खुश हुआ। अब दूसरा फिर करेंगे चेलावास का युद्ध। एक भाई जब राजा हार जाता है ना, शासक हार जाता है, तो वो बैठेगा चुप थोड़े, वो दोबारा आएगा हराने के लिए। फिर दूसरा युद्ध हुआ 18 सितंबर अट्ठारह सौ सत्तावन को, ये चेलावास पाली में ही हुआ। इससे काले और गोरे का युद्ध कहते हैं। काले कौन थे? हम, हम राजस्थान निवासी, और गोरे कौन थे? अंग्रेजी। तो ये भी कालीगोरी का युद्ध हुआ, चेलावास वाला ना, ठीक है। इसमें ये किस किस के मध्य हुआ था? मेक मोसर और पैट्रिक लॉरेंस। भाई एक बार हारने के बाद तो क्या हुआ था, चंपावत चंपावत के बीच में मेक मोसन आ गया और पैट्रिक लॉरेंस आ गया। फिर इन दोनों के बीच में बीच में जो विद्रोह हुआ, लड़ाई हुई, उसमें कौन जीते हमारे? कुशाल सिंह चंपावत। इन्होंने क्या किया, मेक मोसन को मार करके उसका आहुआ के किले पर जो गर्दन को लटका दिया, ठीक है। अब अब अभी अब ये पूछा जाता है क्वेश्चन कि भाई अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय सैनिकों की कुलदेवी कौन थी या फिर सैनिकों की आराध्य देवी कौन थी? तो उस टाइम पे कुलदेवी हुआ करती थी कुशाल सिंह चंपावत की सुगाली माता, है ना। तो ये सुगाली माता ही थी जो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति की आराध्य देवी थी, ठीक है। अब कोटा में भी तो विद्रोह हुआ था, क्योंकि कोटा में भी एक छावनी थी हमारी, है ना। तो वहाँ का राजा कौन था? राम सिंह सेकंड। वहाँ पे बर्टन हमारा पेट क्या बोलते हैं उसको, पॉलिटिकल एजेंट था। फिर अब किस किस के मध्य हुआ ये एक जन विद्रोह था, ठीक है। जन विद्रोह, ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि ऐसी अठारह सत्तावन की क्रांति नहीं, सॉरी, ऐसी क्रांति का नाम बताओ जिससे जन विद्रोह का नाम दिया गया है। तो वो कोटा की छावनी थी। ये किस किस के मध्य हुई थी? लाला जयदयाल और मेहराव खां के मध्य। और इसमें विजेता कौन रहे थे? लाला जयदयाल और मेहराव खां। और यहाँ पर शासक थे राम सिंह सेकंड और मेजर बर्टन। यानी कि अठारह सत्तावन की क्रांति जयदयाल और मेहराब खां के नेतृत्व में राम सिंह सेकंड और मेजर बर्टन से लड़े थे ये लोग, और जीते कौन? हमारे राजस्थानी, ठीक है। अब इसमें भी क्या किया कि भैया मेजर बर्टन का सर काट करके किले पे लटका दिया। सूखा संभावित क्षेत्र कार्यक्रम किस वित्तीय वर्ष में प्रारंभ हुआ था? दोस्तों सूखा संभावित क्षेत्र उन्नीस सौ चौहत्तर पचहत्तर में, उन्नीस सौ अस्सी में, उन्नीस सौ पचासी में या उन्नीस सौ नब्बे में हुआ था। तो दोस्तों इसका सही आंसर है उन्नीस सौ चौहत्तर पचहत्तर में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान का सबसे लंबा बांध कौन सा है? दोस्तों राजस्थान का सबसे लंबा बांध माही बजाज सागर बांध है, ये सही आंसर है। राणा प्रताप भी नहीं है, कोटा बिराज भी नहीं है, बीसलपुर भी नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बालसमंद और कायलाना झील राजस्थान के किस जिले में स्थित है? दोस्तों बालसमंद और कायलाना झील राजस्थान के जोधपुर जिले में स्थित है। ये आंसर बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन जानते हैं, मेवाड़ मुगल संधि 1615 किन के मध्य हुई थी? दोस्तों मेवाड़ मुगल संधि, देखो 1615 की बात हो रही है, 1615 यानी कि पंद्रह सौ सत्तानवे में हमारे महाराणा प्रताप जी स्वर्गवास हो गए थे, यानी कि महाराणा प्रताप जी के मध्य नहीं हुई है और उनके बेटे के मध्य हुई, क्योंकि ज़्यादा टाइम है नहीं, पंद्रह अट्ठारह साल का ही है तो राजा उनका बेटा ही होगा। इधर महाराणा प्रताप नहीं है तो उधर अकबर भी नहीं होगा, तो उधर भी उनका कौन सा बेटा होएगा? जहांगीर। तो किसके किसके मध्य हुई है? जहांगीर और अमर सिंह के मध्य। नेक्स्ट क्वेश्चन जान लेते हैं, घोसुंडी अभिलेख किस लिपि में लिखा गया है? दोस्तों घोसुंडी अभिलेख को लिखा गया है ब्राह्मी लिपि में। ये आंसर बिल्कुल सही है। दोस्तों एक बता देती हूँ, अभिलेख हमारे या तो ब्राह्मी लिपि में लिखे गए हैं या फिर संस्कृत भाषा में। तो हमें पहले ही दो ही जैसे ब्राह्मी और संस्कृत ही देखना होता है। नेक्स्ट है, बातारी फुलवारी नामक ग्रंथ के लेखक कौन थे? दोस्तों बातारी फुलवारी नामक ग्रंथ किसने लिखा? विजयदान देथा ने। एकदम सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, सहजोबाई के गुरु कौन थे? दोस्तों सहजोबाई के गुरु चरण दास जी थे। एकदम सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन जान लेते हैं, हवा महल के वास्तुकार कौन थे? दोस्तों हवा महल के वास्तुकार लालचंद उस्ता थे। दोस्तों इसी के साथ मैं बता देती हूँ, हवा महल हमारे जयपुर में स्थित एक ऐतिहासिक इमारत है जिसमें पांच मंजिलें हैं और इसके लिए ट्रिक है, सर ने कहा विचित्र प्रकाश से हवा आती है, विचित्र प्रकाश से हवा आती है, है ना। देखो हमारी ट्रिक इससे हो गए, स से शरद मंजिल, र से रतन मंजिल, वे कहा ने कहा यहाँ पर वो है साइलेंट है, विचित्र से विचित्र मंदिर, प्रकाश मंदिर और हवा मंदिर, ये हमारी पांचों मंजिलें हो गई। नेक्स्ट है, राजस्थान के प्रथम मुख्यमंत्री कौन थे? दोस्तों राजस्थान के प्रथम मुख्यमंत्री हीरालाल शास्त्री थे। ये बिल्कुल सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गोगुंदा के मध्य, गोगुंदा का कुंभलगढ़ के मध्य, देखो गोगुंदा और कुंभलगढ़ के मध्य कौन सा पठार स्थित है? ये भौराट का पठार स्थित है। जब पानी में।